Hello friends, welcome back to my YouTube channel Riddhi boutique में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही ब्यूटीफुल बलून स्लीव्स बनाना सीखेंगे, जिसका मेज़रमेंट मैं आपको बता रही हूँ। हमने लेंथ ली है साढ़े चार इंच और ये मोरी हमारी सात इंच पर है और उसके ऊपर हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है। फ्रेंड्स, आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से स्लीव्स की कटिंग कर सकते हैं। नॉर्मल स्लीव्स कटिंग करना है, जितने भी आपको चाहिए उतनी। ये देखिए बॉर्डर ली हुई है, ये हमारी मोरी के हिसाब से कम थी तो दोनों तरफ हमने जोड़ लगाया हुआ है। इस तरीके से बॉर्डर को हमें नीचे की तरफ लगाना है उसकी पाइपिंग बनाते हुए। और यह हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है जो साढ़े चार इंच की चौड़ाई है जिसकी, और डबल फोल्ड में कपड़ा है यह, तो यह बीस इंच है, यानी टोटल चालीस इंच का कपड़ा है हमारा। तो इस तरीके से ये मैंने कपड़ा लिया है, हमारे स्लीव्स के साइज़ की चौड़ाई है इसकी, और लेंथ जितनी ज़्यादा हो सकती है उतनी लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने दो इंच का कपड़ा सीधा रखना है क्योंकि यह हमारा फिटिंग में दबेगा। उसके बाद हमें आधा आधा इंच की मार्जिन पर इस तरीके से प्लेट्स डालते हुए जानी है। तो देखिए इस तरीके से आधा आधा इंच की हमें प्लेट्स पकड़नी है और पूरे कपड़े में हमें इस तरीके से प्लेट्स लगा कर ले लेनी है। तो इसी तरीके से हमें यह स्लीव्स बनाकर रेडी करना है फ्रेंड्स। और इसके लिए हमें जितना लंबा कपड़ा मिले उतना ही अच्छा होता है, हमारी प्लेट्स और भी सुंदर आती हैं, बारीक बारीक और अंदर घुसी हुई रहती हैं, जिससे फुली फुली स्लीव्स मिलती है। तो फ्रेंड, जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको आसानी से मिल जाए और इस तरीके से आप हमारे हर वीडियो आसानी से देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरह एक तरफ से हमने हमारी प्लेट्स लग चुकी हैं और दूसरी तरफ भी हमें उसी उसी तरफ के मुँह की प्लेट्स लगानी है। ये देखिए इस तरीके से जिस तरफ हमने ये वाली प्लेट्स लगाई हुई है उसी तरह हमें इस तरफ की भी प्लेट्स लगानी है और बिल्कुल आधा आधा इंच की ही मार्जिन हमें लगा कर लेनी है ताकि हमारी प्लेट्स एक जैसी दिखे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से सुंदर स्लीव्स बना सकते हैं। आप वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखिए क्योंकि यह स्लीव्स बनके बहुत ही सुंदर होने वाली है और बहुत आसानी से और जल्दी से बन जाती है। तो इस तरीके से देखिए अभी हमें इस पर जो हमने फिक्स अस्तर पर स्लीव्स काटी हुई थी उसे रखकर हमें इसे अटैच करना है। तो देखिए बिल्कुल किनारे से चारों तरफ रख के हमें इसे अटैच कर देना है, कहीं पर भी हमें इसे फोल्ड नहीं करना है, बस रखकर उल्टे के तरफ रखकर अटैच कर देना है। तो देखिए इस तरीके से इस तरफ भी मैंने सीधा अटैच कर दिया है और ऊपर की तरफ से भी हमें सीधा अटैच कर लेना है। इस तरीके से अटैच करने के बाद हमें स्लीव्स को देखना है कि प्लेट्स हमारी आगे पीछे तो नहीं हो रही है और कहीं प्लेट्स पलट तो नहीं रही है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि प्लेट्स पलटने के बाद वो अच्छी नहीं दिखेगी। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी ये प्लेट्स में सिलाई लग चुकी है और उसके बाद हमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेना है इस तरीके से।
ये देखिए, इस तरीके से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद हमें अब इसके नीचे के साइड में जो हमने बॉर्डर बनाकर रेडी रखी हुई है दोनों तरफ से कपड़ा जोड़कर, तो उसे हमें इस तरीके से इस पर अटैच करना है। तो इसके लिए हमें बॉर्डर को उल्टी रखना है और मेन कपड़े को सीधा रखना है और इस तरीके से आधा इंच की मार्जिन लेते हुए इस पर स्टिच कर देना है। ध्यान रखिए कि बॉर्डर नीचे की तरफ से सिलाई में अटैच होना चाहिए, छूटना नहीं चाहिए। और मेन कपड़ा हमारा आधा इंच हमने मार्जिन एक्स्ट्रा छोड़ी हुई है, हमारे साढ़े तीन इंच की स्लीव्स बनकर रेडी होने वाली है, तो हमने साढ़े चार इंच लिया था, तो उस हिसाब से हमारा आधा इंच कपड़ा दबना ही चाहिए। और उसके बाद हमें इस बॉर्डर को ऊपर की तरफ यानी सीधे के साइड में इस तरीके से फोल्ड करने के बाद किनारे से सिलाई लगा कर ले लेनी है, जिससे कि यह पाइपिंग के जैसे भी दिखेगी, हमारी बॉर्डर भी अटैच हो जाएगी और हमारे स्लीव्स का लुक भी बहुत सुंदर आएगा। तो इस तरीके से आप आसान तरीके से अपने ब्लाउज़ में यह स्लीव्स अटैच कर सकते हैं और जिस देखने में भी यह स्लीव्स अभी ट्रेंड में चल रही है और बहुत ही सुंदर लुक देती है। तो फ्रेंड देखिए, इस तरीके से हमारी स्लीव्स बनकर रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम और भी बहुत सुंदर सुंदर वीडियो लेकर आते रहेंगे। इसी तरीके से बने रहे हमारे चैनल पर। Thank you.